कि यह वीडियो आज मैं 15 सितंबर 2019 को बना रहा हूं और एक मन में बहुत बड़ी बात आ रही थी कि जयविक में जितने भी गुरू है वो सब फार्मूले बताते हैं कोई किसी तरह का फार्मूला बताता है कोई करता है इस वीडियो में मैं सुनने लाइक ज्यादा है फोटो इसलिए चल रहें के कुछ फोटो भी काम आएंगे इसलिए यह एक जैविक खेत का चित्र है जो पिछले 10 साल से जैविक है तो जो सबसे बड़ी चीज है जैविक खेती में वो है जैविवित्ता या जैविक विवित्ता या फसल विवित्ता या जितने तरह के पौधे लगे हुए खेत में उनकी विवित्ता वो सबसे बड़ी इसलमे की चीज और वह किस तरह से किसान को फाइदा करती यांता है जोकि रसायनिक नहीं होता है वहाँ सिर्फ एकल्फसल होती है और एकल्फसल होने के कारण नहीं कि इस यूरिया डियापी लीजोन होती है उनका असर जो है वह चार गुना नहीं बताता है क्योंकि उन्होंने कि इस चीज पर काम खिया ही नहीं होता है वह अपने फर्मुले के नाम से अपने प्रसिद्ध करते हैं अपने आपको और वह बड़े-बड़े गुरु बन जाते हैं लोग उनको भगवान समझने लगते हैं तो सबसे पहली बात यह है कि ए आर तरह की लगाएं जैसा कि इस खेत में आप देख रहे हैं यह गवार की फसल है कि इसके बाद अच्छा गवार में भी दो वेराइटी है यह देखिए यहां से यह जो डंडी गड़ी हुई है यहां से दूसरी वेराइटी होने से अधी एक बीमारी किसी में आ रही है या कोई कारण से कोई कीट किसी अवस्था में आ रहा है अवस्था की बात बहुत बड़ी होती है कोई कीट अगर किसी अवस्था में आ रहा है तो दूसरी दूसरे वेराइटी में अगर वह अवस्था नहीं आई है तो वह वेराइटी बच जाएगी तो यह देखिए यह गव बाजरे में भी दो वेराइटी है, यह एक वेराइटी है, इसके आगे यहां से यह दूसरी वेराइटी है, तो दो वेराइटी होने का भी फायदा यह है, कि कभी बरसाद ज्यादा हो गई तो हो सकता है, एक वेराइटी को फायदा हो जाए, दूसरी को ना हो, दूसरी को नु भी उगा रहे हैं तो दो फसल में कम से कम दो वेराइटी लगाईए अब देखिए इसमें तिल की जड़ जो है वो अलग गहराई तक जाएंगी बाजरे की जड़ अलग गहराई तक जाएंगी दोनों अलग अलग जगह से अपना पोसंड लेंगे तो उसकत्तों का कभी उसमें कमप्टिशन नहीं होगा फसलों में यह एक बहुत बड़ी चीज है और जब उसकत्तों का कमप्टिशन नहीं होगा तो फसल जो है वो अपने आप सस्थ होगी तो जो हमारा कीट ना सकिया वो सकत्तों को देने का खर्चा है वो काफी हद तक बच और यह सब्सक्राइब के पास मूंग लगी हुई है कि मूंग से नाइट्रोजन वह बाजरे की फचल को मिलेगी यह विज्ञानिक ट्षे क्ोई किसी परढ़ निव थी में लिखा हुआ है लेकिन व forgiveness अधी धलनी फसल अडलनी फसल के साथ लगाई जए तो दलनी फसलों से नाइटरूजन जो है अदलनी फसलों की तरब जाती है। को आपको पानी भी ले रहे हैं और पोशक तत्तु भी ले रहे हैं यह देखिए सावा तो अब इसके बाद एक और चीज बड़ी अथी है वो यह है कि इस बाजरे में भी एक बार निराई-गुडाई करी गई है और इसी तरह से तिल में भी एक बार नराई गुड़ाई करी गई है , यह देखी है मज़िकं funk कहीं इसमें कोई खरपतवार नहीं दिख रहा है , मोज़ देखी आप कोईखरपतवर नही दीख रहा है , फिर नराई गड़ाई करी गई है इसी प्रकार से गवार की फसल में भी एक बार निराई गड़ाई करी गई तो यह देखिए यहां भी कोई खर्पतवार नहीं है लेकिन इस मूंग की भी एक बार निराई गड़ाई करी गई थी लेकिन देखिए इसमें कितने खर्पतवार आ गए हालां कि इसमें फलियां लग रही है ऐसी बार नहीं है फलियां नहीं लग रही है लेकिन इसमें कितने सारे खर्पतवार आ गए तो अब इसमें दो बार अगलाग तर ऐसे खरपत्वारों से अपना प्रतीस फदा करती है कंप्टिशन करती है तो यदि ऐक ही फशल होती है तो फंची जाते हैं बड़ते ही जाते उस खेत मे आप खरपत्वार नाशी भी डालेंगे तब भी वह काम नहीं करेंगे थोड़े कि खेटी खराब होती है वो तो समकर समुझ में आती हुए यह एक है अगर आप खेट में तीन तरह क्यों लगाइंगे तो आपके तो आपके पास यह और आपके पास लेबर हैं तो आप शचीमिता वहां एक संहे लगाया तब तक उसमें आ जाएगा तो एक लेबर का प्रबंदन भी एक बहुत बढ़िया तरीके से होता है यदि आप खेत में तीन-चार तरह की फसल लगाते हैं अब इसके बाद खर्पतवार नियंतर्ण हो गया लेबर का हो गया जमीन में पोशक तत्वों का हो गया यह एक कुछ बड़ी-बड़ी चीजे हैं जो खेती में वास्तक्रिता में दिखती हैं हमको कि इनको करना पड़ता है यह मंच पर बैठके प्रवचन देना वह अलग चीज है खेत में जो होता है वह दिखाना बहुत जरूरी है यह दिखेत में एक ही फसल है तो आपको जाने कितना दाम देके एक साथ बहुत सारे लेबर लाने पड़ते हैं यह पूरे एरिया में एक ही फसल है तो फिर आपको उस समय जो लेबर के पैसे देने पड़ते हैं वह कहने वाली बात नहीं है शायद उससे ज्यादा पैसे आप देते नहीं कभी लेकिन अधी तीन फसल आपकी लगी हुई है तो मूंग सबसे पहले आएगी यह फसले आप अपने छेत्र के साफ्स हो सकते हैं आपका मूंग की जगे आपकी यह उड़द होता हो आपकी यह कपास होता ह हो चावल होता हो तो फसल अपने अपने एरिये की होती है यह तो मैं अपको उधारन दे रहा हूं उसके बाद आपकी बाजरे की फसल आएगी उसके बाद तिल की फसल आएगी और सबसे आखरी में गवार की फसल आएगी तो यदि आपने तीन या चार लेवर या जितने च है अच्छा जो हमारे लेबर होते हैं वो उनका भी कुछ मन होता है तो यह एक फसल पकर रही है दूसरी पर फूल लग रहे हैं और तीसरी पर फल लग रहे हैं तो लेबर का भी मन लगा रहता है वराइटी काम मिलती है मतलब तरह तरह के काम करता है सुबह किसी का कटाई कर ली दूपैर को किसी में छिड़काव कर दिया और शाम को किसी में और कुछ कर दिया काम मतलब उसमें निराई गुड़ाई करनी है तो लेबर का भी काम जो है वो इस तरह से बटा रहता है तो उसक अब इसके बाद जो सबसे मुख्य बात है वो यह है बाजार तो बाजार क्या करता है बाजार से पहले एक चीज और बताता हूं यदि मूंग पे कोई रोग लग रहा है केड़ा लग रहा है है कि अब यदर सौने लगो हैं तो बाजरा में प्रतिरोधक दीवार का काम करेगा कि यह पाज़रे में कोई रोग लगा हुआ और इधर फिर बाजरा लगा हो यदि को रोकने का काम करेगा उन्हथ तो पटियों में अगर हम लगाएंगे तो एक फसल के कीडे जो दूसरा फसल के कीडे को फैलने रोक को फैलने से रोकती है एक दीवार का कार्म करती है यह एक और चीज है और एक जो चीज है वो है बाजार अब बाजार हो सकता है आपको मूं का बाजार इस बार कम लगे या बाजरी का बाजार किसी का ज्यादा हो जाए या हो सकता है कि तिल का बाजार सबसे ही ज्यादा हो जाए या गवार का बाजार कहीं से डिमांड आ गई बिजदेश से तो गवार भी आपकी महंगी बिग गई तो जब तो या तीन फसल होती हैं तो किसान को बाजार से कोई चिंता नहीं होती है यह एक फसल में पांच रुपे कम मिले और दूसरी फसल में साथ रुपे ज्यादा मिल गए तो सब कुछ फायदा भी फायदा होता है अब एक चीज और देखिए किसान अगर एक फसल लगाएगा तो बाकी सारी चीजें वह बजार से खरीद के लाएगा जहां सब कुछ महंगा मिलता है अब यहां पर आपने दाना लगा रखा है रोटी बनाने के लिए बाजरा है तेल के लिए तिल है यह देखिए तेल के लिए तिल है और दाल बनाने के लिए अपना मूंग है और पशू के चारे के लिए हमारे पास गवार है तो आपको जो बहर से लानी वाली चीज थी वह बहुत कम हो गई आपका अपना घर का खर्चा बहुत कम हो गया और आप शुद्ध चीज खा रहे हैं बाहर से आने वाली कीट ना सक्से भरी हुई चीजों से आप एक तो महंगी लाएंगे जो मुंग आप 50 रुपे बेच के आते हैं वही उसकी दाल आप 70 रुपे 80 रुपे लेके आते हैं तो बजार से एक तो चीज महंगी आएगी और दूसरी उसकी गुणवत्ता की क्वालिटी नहीं होगी तो कितना जरूरी है फसल चक्र करना यह सब चीजें इसमें बताना चाह रहा था मैं पेड़ भी बहुत जरूरी हैं अभी इस समय इस खेत में बेर के पेड़ लगे हुए हैं तो बेर के पेड़ पे बेर के पेड़ पे इस समय फूल आ रहे हैं और हमारे कई सारे मित्र कीट जो है वो उसमें परागण के लिए आते हैं और इन मित्र कीटों में कई ऐसी मख्यां भी हैं जो क्योंकि इसका समय अलग-अलग होता है फूल खिलने का तो उसी इसाब से इसमें कीट आते हैं कई मख्यां ऐसी हैं जो बेर पर तो परागण गड़ती हैं लेकिन उसकी लिए अपने बच्चों के लिए लटें जो है वो मूंग और वाजरी से लेकर आती है तो एक बड़ा अच्छा सिस्टम बन जाता है मदु मख्य के लिए भी एक साल भर अपना जीवन यापन का साधन म रहता है जिदि आपके खेत में पेड़ हैं तो ये उसको साल भर जो है मकरंद जिसको कहते हैं अब देखिए ये अपना काम कर रहा है और ये लटें ले जाएगा यहां से लटें मूंग से लेगा ये तो ये सब कीट अपना काम करते हैं कुछ ऐसे पेड़ हैं जैसे जन बोलते हैं और इसी तरह से कुछ और भी पेड़ हैं इनमें काफी सारे पोशकतत्व होते हैं यह देखिए कि काफी सारे पोशकतत्व होते हैं यह आपका एक जो इसको नाइट्रोजन नाइट्रोजन की जाड़ी भी बोलते हैं यह है गलैरी सीडिया यह भी आपके खेत में होगा तो इन सब की पतियों को गोव मुत्र में मिला के इस्प्रे करते रहिए किसी पोशक टत्व की कमी नहीं होती है और यह हमारे खेत को नुकसान नहीं करते हैं जादा यह कोई फशल से कोई ने कम मिला पेड़ से मिल जाएगा आपने बेर लगा रखें तो बेर से मिल जाएगा इसी प्रकार फसलों में भी है यह लेट हो गई बरसात तो गवार अच्छा दे देगी बाजरा कम देगा या तिल कम देगा तो जब 80% इस देश में बरसात के उपर फसल होती है तो अब हम तो भी ने एकल फसल लगा के अपनी खेती को नुखसान नहीं करना है फसल की विवित्ता रखनी है, मिला के नहीं बोना है अलग अलग पट्टियों में बोना है आप तीन फसल लगाईए कम से कम तीन फसल लगाईए तो एक जो खेत का हिस्सा है उस पे आपको तीसरे साल उसी फसल को लगाने का मौका मिलेगा और कोई गरबड नहीं होगी ना तो जमीन में कोई रोग नया पैदा हो जाएगा रोग ह तो इस प्रकार से जैविक खेती में जो हमारा सबसे बड़ा चीज है कि हम ऐसा वातावरण पैदा करें कि रोग कीट पैदा ही नहों उसमें यह फसल चक्र जो है वो सबसे बड़ा अपना काम करता है इसको अवश्य ध्यान रखिए सिर्फ इस पर मत पीछे पड़ जाईए कि मेरा गेहु 40 रुपे किलो बिखता है तो मैं तो सिर्फ जैविक गेहु करूंगा या मेरी कोई और चीज है वो एक बिखती है तो मैं हर साल वही करूंगा यह जैविक खेती के लिए तो कम से कम उप्योगी नहीं है लंबे समय के लिए 2-3 साल आप चला सकते हैं लेकिन ज कोई किसान भाई अगर यह कहे कि मैं जैविक मेरा खेत है उसमें जो पैदा होता है वही जैविक है वही वास्तम में जैविक किसान है और वही वास्तम में जैविक खेती है धन्यवाद